आज हम बनाएंगे चौकलेट स्पंजेग बिना ओवन के बिना हैंड़बीटर के आप लोगों की रिक्वेस्ट पर आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्पंजजी केक की लेरे reorgan सीपी कर आई हूं जो कि हम बगएर ओवन के बनाएंगे इसकेलिए सबसे पहले हम कॉफी मिक्सण बनाएंगे कॉफी मिक्सण बनाने के लिए हमें बाइ फोर्थ कप पानी चाहिए पानी गर्म होना चाहिए और इसमें हम वान टी स्पून कॉफी एड़ करेंगे आगर आपको तेज फ्लीवर पसंद हो तो आप इसमें two teaspoon भी add कर सकती है अच्छे से हम इसको mix करेंगे अब mix करने के बाद side पर रखेंगे एक चलनी लेंगे और इसमें हम add करेंगे all-purpose floor यानि के मैदा यहाँ पर मैं standard cup ले रही हूँ एक cup मैं ऐसी लोंगे और इसके लावा 12 tablespoon हम floor लेंगे यानि के मैदा लेंगे इसमें हम 8 tablespoon cocoa powder मिलाएंगे baking powder 1 teaspoon baking soda 1 teaspoon नमक 1 by 4 teaspoon याद रखें कि measurement आपने accurate ही रखनी है अब हम इन सारी चीजों को अच्छे से shift कर लेंगे अच्छे से चान कर mix करके side पर रख देंगे एक दूसरा बॉल लेंगे और इसमें हम दो अदद अंडे तोड के डालेंगे याद रखें कि अंडो का temperature नॉर्मल होना चाहिए यनिके room temperature पे होना चाहिए बहुत जादा ठंडे नहीं होने चाहिए अगर चोटे अंडे हो तो आप तीन अदद भी ले सकती है इसमें हम powder चीनी आड़ कर रहे है मैं यहाँ पे इसमें fine sugar आड़ कर रहे हूँ लेकिन इसको beat होने में बहुत जादा time लगता है तो इसलिए अगर आप hand beater से इस तरह करके whiskr से बना रहे हैं तो बहतर है यह है कि आप powder sugar याई icing sugar यूज़ करें सिंपल आप घर में इसे powder बना कर इसे चान कर एक कप चीनी यूज़ कर सकती है ज्यादा मीठा पसंद तो तो डेल कप भी यूज़ कर सकती है यह अच्छे से क्रीमी हो गया है तकरीबन 5-6 मिनट मैंने बीट कर लिया था अब हम इसमें oil डालेंगे कोई सा भी oil अप ले सकती है आधा कप अच्छे से हम बीट करेंगे अब हम इसमें do that करेंगे यह full fat milk है यह भी room temperature पे होना चाहिए यह हम इसमें add करेंगे एक कप थोड़ा थोड़ा करके हम add करते जाएंगे और इसे बीट करते जाएंगे याद रखें कि दूद भी हमारा ठंडा नहीं होना चाहिए अब हम जो dry floor mixer था वो हम इसमें शामिल करेंगे थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें शामिल करते जाना है और hand whisker की मदद से इसतर करके mix करते जाना है मैं यहाँ पर इसमें थोड़ा थोड़ा करके शामिल कर रही हूँ और यह आप देख सकती है balloon whisk या फिर hand whisker की मदद से इसे हम अच्छे से mix करेंगे यहाँ पर मैं इसमें vanilla powder 1 teaspoon एट कर रही हूँ मेरे पास vanilla essence नहीं है अगर आपके पास vanilla essence हो तो आप 1 teaspoon vanilla essence इसमें add कर सकती है यह अच्छे से mix हो गया है अब हम इसमें जो हमारी coffee थे हमने बना के रखी थे अगर यह ठंडी हो चकी हो तो आपने इसको फिर से गरम कर लेना है याद रखे कि आपने इसमें गरम coffee ही add करनी है यह आप देख सकती है कि mixture हमारा ऐसा होना चाहिए सारी coffee हम इसमें add कर देंगे और इस तरह का pouring better हमारा होना चाहिए अब हम एक 7 इंच का cake pan लेंगे और इसे grease करेंगे butter की मदद से या फिर oil की मदद से इसके उपर parchment paper या फिर butter paper जो भी आप pronounce करें वो हम इसके उपर इस तरह करके रखेंगे मैं cutting बाहर से करती हूँ यानि कि मैं पहले bowl cutting नहीं करती इस तरह करके रख लेती हूँ इसे stick कर लेती हूँ और इसको उपर से spring form के मदद से tight करने के बाद इसको मैं cut कर लेती हूँ side से हम extra जो होगा वो हम cut कर लेंगे और जो बीच में butter paper होगा उसे भी हम grease कर लेंगे sides को भी हम grease कर लेंगे जो battery है हमारा उसे हम cake mold में डालेंगे सारे का सारा management डाल लिया है अब हम इसे अच्छे से इस तरह करके mix करेंगे ताकि जो इसके air bubbles होगे तो वो इसमें से निकल जाएं इस तरह करके आपने इसे tap करना है क्योंकि ये must है अगर इस तरह से करके आप इसे tap करेंगी या फिर इस तरह कोई toothpick लेकर बीच बीच में इस तरह करते जाएं तो इसके जो air bubbles होगे वो इससे निकल जाएंगे air bubbles इसके must है air bubbles अगर इसमें होगे तो ये अंदर से hollow बनेगा यानि कि इसमें सुराख रहेंगे अब हम एक पतीला लेंगे पतीले को मैंने pre-hit कर लिया है याद रखें कि इस सारे process से पहली आपने पतीले को pre-hit करने रख देना है तकरीबन 20 मिनट के लिए हमने इसे low to medium पर pre-hit कर लेना है पतीला हमारा अच्छे से pre-hit हो गया है पतीले को pre-hit करने का तरीका मैं already आपको बता चुकी हूँ कि इस तरह करके नमक डालेंगे और इसके उपर जाली रखेंगे और इसको ढख कर तकरीबन 20 मिनट के लिए low to medium आँच पर हमने इसे pre-hit कर लेना है अब हम की एक mold इसमें रखेंगे मैं scrapper से जो इसके sides हैं वो थोड़े से उपर को आ गए थे तो scrapper की मदद से इससरा करके मैं बीच में शामिल कर रही हूँ और अब हम इसे ढख कर low to medium हीट पर 35-45 मिनट तक हम इसे cook करेंगे यह आप देख सकती हैं कि आँच इतनी होनी चाहिए मेरे तकरीवन 45 मिनट लगे हैं इसको cook होने में यह आप देख सकती हैं कि हमारा बिलकुल भी ready है बहुत ही moist बहुत ही spongy बीच में आप tap करके देख सकती है हाथ के मदद से दबा कर आप देख सकती है यह इस तर करके तो यह अच्छे से cook हो गया होगा दूसरा तरीका यह है को कोई साभी toothpick या फिर कोई wooden square लेकर आप बीच में इंसर्ट कर लें बिलकुल बीच में आपने इस तर करके इंसर्ट कर लेना है यह बिलकुल clean निकल आया है तो अब हम इसमें ऐसे ही रहने देंगे और तकरीबन पांट से दस मेंट बाद इससे निकाल लेंगे निकाल लेने के बाद हमने अच्छे से ठंडा कर लेना है और फिर इसकी side को खोल कर हमने इसे turn करके इसका butter paper remove कर देना है याद रखें कि आपने 30 मिंट से पहले पतीले को नहीं कोलना अगर आप 30 मिंट से पहले पतीले को कोलेंगे तो इसका temperature down हो जाएगा और केक हमारा सही नहीं बनेगा तो इसलिए बहतर यहीं है कि आप 30 मिंट बाद पतीले को खोल कर देख लें अगर केक आपका बेक हो चुका हो तो ठीक है नहीं तो 10-15 मिंट आप इसे मजीद बेक कर सकती है यह मैंने इसके butter paper remove कर दिया है और बहुत ही soft बहुत ही moist हमारा chocolate sponge cake त्यार है उमीद है आपको मेरी यह recipe जरूर पसंद आएगी आप इसे जरूर बनाएए जरूर ट्राइ कीजिए बिना oven के और बिना hand beater के बहुत ही easy है और अगर आपको कोई भी question करना हो तो आप मुझे comment box में कर सकती है हमें join कीजिए हमारे facebook page lively cooking पर अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है अगर आपको मेरी वीडियो जरूर अच्छी लगती है तो मेरे channel को subscribe करना मत भूलिएगा thank you for watching, allah hafiz